नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
जैक बोर्ड मैट्रिक इंटर परीक्षा को लेकर दिशा निर्देश जारी। रांची के इक्यासी हजार दो सौ सोलह छात्र होंगे शामिल। Jharkhand एकेडमिक काउंसिल द्वारा आयोजित मैट्रिक व इंटर की परीक्षा अब एक ही टर्म में होगी। जैक बोर्ड की स्वीकृति के बाद Jharkhand एकेडमिक काउंसिल ने इस संबंध में शनिवार को दिशा निर्देश जारी कर दिया है। जैक द्वारा जारी पत्र में कहा गया है कि अब ओएमआर सीट पर परीक्षा नहीं होगी, परीक्षा केवल उत्तर पुस्तिका पर ली जाएगी। परीक्षा में तीस फीसदी प्रश्न बहुविकल्पीय, पचास फीसदी प्रश्न लघु उत्तरीय, दीर्घ उत्तरीय व शेष बीस फीसदी का आंतरिक मूल्यांकन होगा। अब मैट्रिक की परीक्षा नौ बजकर पैंतालीस मिनट से एक बजे तक, वहीं इंटर की परीक्षा दो बजे से पाँच बजकर पंद्रह मिनट तक होगी। इसमें परीक्षार्थियों को प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए दिए जाने वाला पंद्रह मिनट का अतिरिक्त समय भी शामिल है। बता दें, रांची में 220 केंद्रों पर मैट्रिक व इंटर के इक्यासी हजार दो सौ सोलह विद्यार्थी परीक्षा देंगे। मैट्रिक परीक्षा के लिए 100 केंद्र बनाए गए हैं, जहां अड़तीस हजार इकतालीस विद्यार्थी परीक्षा में शामिल होंगे। वहीं इंटरमीडिएट परीक्षा के लिए 120 केंद्र बनाए गए हैं, जिसमें तैंतालीस हजार एक सौ पचहत्तर विद्यार्थी शामिल होंगे। तृतीय चतुर्थ वर्ग की सरकारी नौकरियां झारखंडियों के लिए झामुमो। सत्तारूढ़ Jharkhand मुक्ति मोर्चा ने एक बार फिर स्पष्ट किया है कि राज्य की तृतीय और चतुर्थ वर्ग की सरकारी नौकरियां सिर्फ स्थानीय लोगों के लिए आरक्षित होगी। इस संबंध में पूर्व में भेजे गए विधेयक में राज्य सरकार कोई संशोधन नहीं करेगी। विधानसभा के शीतकालीन सत्र के दौरान ही उन्नीस सौ बत्तीस खतियान आधारित स्थानीय नीति संबंधी विधेयक को दोबारा पारित कराकर राजभवन को प्रेषित किया जाएगा। झामुमो महासचिव सुप्रियो भट्टाचार्य ने कहा है कि दोबारा विधेयक भेजने पर उसका अनुमोदन करना राज्यपाल की बाध्यता होगी। उल्लेखनीय है कि राज्यपाल ने विधेयक को अटार्नी जनरल के मंतव्य और सुझाव का उल्लेख करते हुए राज्य सरकार को वापस कर दिया था। उन्होंने कहा कि राज्यपाल ने जो सलाह अटार्नी जनरल से मंतव्य प्राप्त कर विधानसभा को भेजा है, उसमें राजनीतिक संदेह है। हेमंत सरकार राज्यपाल के संदेश के आलोक में इस विधेयक को संशोधन नहीं करने जा रही है। विधानसभा के शीतकालीन सत्र में ही इस विधेयक को पेश कर राज्य में तृतीय और चतुर्थ वर्गीय सरकारी पदों को सिर्फ और सिर्फ खतियानी झारखंडियों के लिए आरक्षित किया जाएगा। बाबूलाल मरांडी को भाजपा नहीं बनाएगी मुख्यमंत्री, सत्ता पक्ष। झामुमो के नेता कह रहे हैं कि बाबूलाल मरांडी को भाजपा कभी मुख्यमंत्री नहीं बनाएगी। साथ ही वह ये भी कह रहे हैं कि झारखंड में भाजपा कभी सत्ता में नहीं आएगी। झामुमो नेता के इस बयान पर कई सवाल खड़ा हो रहे हैं। बता दें, मध्य प्रदेश, राजस्थान और छत्तीसगढ़ में भाजपा के आगे तमाम एग्जिट पोल बिखर गए। राजनीति के पंडितों का ज्ञान और अनुमान फ्लॉप हो गया। विपक्ष के दावों पर भाजपा का दाव भारी पड़ गया। तीन राज्यों में सरकार बनने के बाद पार्टी का कॉन्फिडेंस सातवें आसमान पर है। इसका असर झारखंड में भी दिख रहा है। सत्ता पक्ष के खिलाफ प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी के हमले और तीखे हो गए हैं। सीएम और सरकार को आगाह और सलाह के साथ चेतावनी दी जा रही है।
भ्रष्टाचार के लिए जेल और जनता की उम्मीदों पर फेल का जुमला भी चल रहा है। कल तक सत्ता पक्ष यह दावा कर रहा था कि झारखंड में भाजपा के लिए नो एंट्री का बोर्ड लग चुका है। वहीं सत्ता पक्ष कह रहा है कि भाजपा किसी हाल में बाबूलाल मरांडी को मुख्यमंत्री नहीं बनाएगी। इसका मतलब क्या माना जाए कि सत्ता पक्ष मानने लगा है कि हवा बदल गई है। तीन राज्यों की तरह भाजपा यहाँ भी सत्ता में वापसी कर सकती है। हेमंत सोरेन ने माना मजबूत है बीजेपी। झारखंड मुक्ति मोर्चा के कार्यकारी अध्यक्ष और राज्य के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने यह मान लिया है कि भाजपा मजबूत पार्टी है। बीजेपी की मजबूती के आगे हेमंत सोरेन की कई योजनाएँ फेल हो जाती है। वह अपनी योजनाएँ बनाते तो हैं, लेकिन बीजेपी के लोग इतने दिमाग वाले हैं कि हेमंत सोरेन के दिमाग से बनाई गई योजना को फेल कर देते हैं। चाईबासा में सरकार आपके द्वारा कार्यक्रम में लोगों को संबोधित करते हुए मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने यह बातें सार्वजनिक मंच से कही है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि मेरी इच्छा थी कि तीसरे और चौथी श्रेणी की नौकरी झारखंड के लोगों को ही मिले और इसके लिए हमने स्थानीय नीति योजना बनाई थी, लेकिन बीजेपी के लोग गवर्नर हाउस में जा कर के गवर्नर के साथ कानाफूसी करते हैं और उसे बदला देते हैं। सीएम हेमंत सोरेन ने कहा है कि हमारे पढ़े लिखे लोगों के लिए नौकरियाँ का विज्ञापन तो आ रहा है, लेकिन हमारे राज्य के षड्यंत्रकारी लोग इसे पूरा ही नहीं होने दे रहे हैं। कश्मीर से आए युवकों ने किया झारखंड भ्रमण। देश भर में एक राज्य से दूसरे राज्य के युवाओं के बीच आपसी समझ बढ़ाने के लिए युवा मामले एवं खेल मंत्रालय द्वारा कश्मीर यूथ एक्सचेंज प्रोग्राम का आयोजन किया गया है। इस कार्यक्रम में कश्मीर के 122 युवाओं को झारखंड की संस्कृति और परंपरा के बारे में बताया गया। कश्मीर से आए युवाओं ने कहा कि झारखंड आकर उन्हें काफ़ी अच्छा महसूस हो रहा है। भारत सरकार के युवा मामले एवं खेलकूद मंत्रालय द्वारा आयोजित कश्मीरी युवा आदान प्रदान कार्यक्रम की जिम्मेदारी भारत सरकार के नेहरू युवा केंद्र संगठन को दी गई है। कार्यक्रम को सफल बनाने के लिए गृह मंत्रालय का भी सहयोग लिया गया। नेहरू युवा केंद्र के सहायक निदेशक एसपी सिंह ने बताया है कि इस कार्यक्रम में कश्मीर के 122 बच्चे आए हैं, जिसमें अनंतनाग से 22, पुलवामा से 22, श्रीनगर से 22, कुलगाम से 19, कुपवाड़ा से 19, बारामूला से 18 बच्चे झारखंड घूमने आए हैं। भ्रूण हत्या पर मुखबिर योजना से मिलते हैं एक लाख रुपए तक का इनाम। राज्य में भ्रूण लिंग परीक्षण पर रोक लगाने के लिए मुखबिर योजना शुरू की गई थी। इसमें भ्रूण परीक्षण की जानकारी देने वाले को चालीस हजार से लेकर एक लाख रुपए तक का इनाम दिया जाना था, लेकिन करीब एक वर्ष गुजर जाने के बाद भी एक भी शिकायत नहीं मिल पाई है। भ्रूण हत्या रोकने को लेकर लोगों को जागरूक किया गया, जिसमें कोई भी व्यक्ति गर्भवती महिला या साहिया इसकी गुप्त जानकारी दे सकती है। इसकी मॉनिटरिंग नहीं करने और प्रचार प्रसार अधिक नहीं होने की वजह से इस योजना का लाभ नहीं मिल पाया। बता दें, विभाग ने इस योजना को लेकर बताया गया था कि लिंग परीक्षण करने वाले सेंटर की जानकारी देने वाले को एक लाख रुपए का इनाम दिया जाएगा। पीसी एंड पीएनडीटी एक्ट को और प्रभावशाली बनाने के लिए राज्य में मुखबिर योजना का संचालन शुरू किया गया था, जिसमें भ्रूण जांच करते पकड़े जाने पर सेंटर संचालक के खिलाफ कार्रवाई करने का प्रावधान है।
पश्चिमी सिंहभूम में विपक्ष पर गरजे सीएम हेमंत, मेरे नेतृत्व में जब तक सरकार चलेगी सरकारी अधिकारी, पदाधिकारी एवं कर्मी आपके द्वार पहुंचकर दरवाजा खटखटाते रहेंगे। हम लोग गांव-गांव जाना चाहते हैं। पूर्व में राज्य सरकार की योजना और आवाज़ गांवों तक नहीं पहुंचती थी, लेकिन अब गांव-गांव सरकार की योजना भी पहुंच रही है और आवाज़ भी। हमारी सरकार गांव से चलेगी। ये बातें मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने शनिवार को पश्चिमी सिंहभूम जिला के मंझारी प्रखंड स्थित रोलाडीह पंचायत के हाई स्कूल मैदान में आयोजित जिला स्तरीय आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वारा कार्यक्रम में कही। सीएम ने विपक्ष को षड्यंत्रकारी बताते हुए कहा कि हमारी सरकार झारखंड के लोगों के लिए नीतियां बना रही है तो षड्यंत्रकारी अड़ंगा लगाने में लगे हैं। ये लोग तरह तरह के षड्यंत्र रच रहे हैं। 1932 की नीति लागू नहीं होने देना चाहते। हम 1932 के आधार पर स्थानीय नीति बनाने जाते हैं तो षड्यंत्रकारी महामहिम से कानाफूसी कर बिल को रोक देते हैं। झारखंड ओलंपियाड परीक्षा आज से होगी शुरू। झारखंड शैक्षणिक अनुसंधान व प्रशिक्षण परिषद की ओर से झारखंड स्टेट ओलंपियाड परीक्षा का आयोजन किया जाएगा। इस ओलंपियाड परीक्षा में सरकारी स्कूल के कक्षा सात से लेकर नौवीं तक के छात्र छात्राएं शामिल होंगे। परीक्षा को लेकर सारी आवश्यक तैयारी पूरी कर ली गई है। परीक्षा को लेकर कुल आठ केंद्रों पर होनी है। यह जानकारी जिला शिक्षा पदाधिकारी दिनेश मिश्रा ने दी है। बता दें, 17 दिसंबर को पहली पाली में अंग्रेजी विषय की परीक्षा ली जाएगी, जबकि 18 दिसंबर को पहली पाली में गणित व दूसरी पाली में सामाजिक विज्ञान की परीक्षा होगी। इसी प्रकार 19 दिसंबर को पहली पाली में विज्ञान और दूसरी पाली में सामान्य ज्ञान की परीक्षा ली जाएगी। यह परीक्षा ओएमआर सीट के माध्यम से ली जाएगी। जमशेदपुर बारात में नाचने को लेकर लड़ाई, युवक की मौत। जमशेदपुर जिले के अखंड नगर थाना क्षेत्र में बारात में नाचने के दौरान दूल्हा और दुल्हन पक्षों में हुई लड़ाई के बीच एक व्यक्ति ने एक को किशोर को चाकू मार दिया, जिससे उसकी मौत हो गई। पुलिस के मुताबिक अखंड नगर थाना क्षेत्र के बेलवाई पुलिस चौकी अंतर्गत माधवपुर बेलवाई गांव में शुक्रवार की रात श्यामलाल नामक व्यक्ति के घर आई बारात में नाचने के दौरान बारातियों एवं दुल्हन पक्ष के बीच कहासुनी हो गई और इसी दौरान किसी अज्ञात ने सचिन नामक युवक को पीट दिया। पुलिस ने बताया कि सचिन ने इसकी जानकारी अपने भाई सूरज को दी और सूरज जब इस बात के बारे में बारातियों के पास गया तो किसी अज्ञात व्यक्ति ने सूरज पर चाकू से वार कर दिया, जिससे वह गंभीर रूप से घायल हो गया। उन्नीस दिसंबर को विधानसभा घेराव करेंगे सहायक अध्यापक। पेटरवार के प्लस टू हाई स्कूल स्थित खेल मैदान में शनिवार को प्रखंड सहायक अध्यापक समन्वय समिति की बैठक हुई। अध्यक्षता बाल गोविंद महतो ने की है। बैठक में सहायक अध्यापक पूरन भोक्ता ने कहा है कि सहायक अध्यापक समिति की ओर से अपनी मांग के समर्थन में आगामी उन्नीस दिसंबर को विधानसभा का घेराव किया जाना सुनिश्चित किया गया। उस दिन रांची में सहायक अध्यापकों का महाजुटान होगा। कहा कि विगत दो दशक से कार्यरत सहायक अध्यापकों को अब तक हक नहीं मिलने के कारण सहायक अध्यापकों में काफी आक्रोश है।
Jharkhand आंदोलनकारी मोर्चा की आर्थिक नाकेबंदी असरदार। Jharkhand आंदोलनकारी संघर्ष मोर्चा की दो दिवसीय आर्थिक नाकेबंदी के पहले दिन आंदोलनकारियों ने जगह जगह सड़क मार्ग और रेल मार्ग को जाम किया। Jharkhand आंदोलनकारी संघर्ष मोर्चा के संस्थापक व प्रधान सचिव पुष्कर महतो ने कहा है कि गुमला जिले के बिशनपुर बनारी में बॉक्साइट लदे वाहनों को रोक दिया गया। छत्तीसगढ़ के सीमावर्ती रायडीह के मंझाटोली और सिसई में सड़क मार्ग को बाधित किया गया। वहीं पश्चिम बंगाल के बोड़ाम में लौह अयस्क लदे मालवाहक वाहनों के परिचालन पर भी रोक लगा दी गई है। पाकुड़ के जामकुंदर में एक हफ्ते में चार बच्चों की मौत। पाकुड़ जिले के लिट्टीपाड़ा प्रखंड के जामकुंदर गांव में अज्ञात बीमारी से एक सप्ताह में चार बच्चे समेत पांच लोगों की मौत हो गई। जानकारी के अनुसार एक सप्ताह में रामेश्वर किस्कू एक वर्षीय, छिता टुडू पंद्रह वर्षीय, रेशमा मुर्मू चार वर्षीय, सुलेमान पहाड़िया तीन वर्षीय और दुलड हंसदा पैंसठ वर्षीय की मौत हुई है। ग्राम प्रधान प्रधान मुर्मू ने बताया है कि गांव में पांच लोगों की मौत हो गई। मृत बालक रामेश्वर की मां नानामयी टुडू ने बताया है कि सूरज बेड़ा से इलाज कराकर बेटे को घर लाई। अचानक उसे तेज बुखार आया और थोड़ी देर में ही उसकी मौत हो गई है।